मुली भाराज, स्रमन लोग, संग के साथ वियार यत्र तत्र करते रहते हैं उसके बीच में कई प्रकार के व्यक्चतों उनसे मिलते हैं उनकी आँखें जैसे सूर्मा डालने से नेत्र की जोती खुलती है और बढ़ती है वैसे वैसे उन विहार करने वाले स्रमन संगों के कारण उन जनता का एक प्रकार्शी जोती पुष्ट हो जाती है और उससे हमें करना क्या है क्या नहीं करना है किससे बचना है और किसी से दूर रहना है इस सारे कि सारे भी ज्यान प्राप्त हो जाते हैं स्रावकों को भी और स्रावकों के उत्साह को बढ़ानी के लिए एक प्रकार्शी या कारण हो जाता है इन दिनों जैसे चनाओं के माहोल में आप लोग एक दो महिने यू निकाल लेते हैं उसी प्रकार हमने भी सोचा कि उस दिल्दाना के निवित से नेवराज इसको बोलते हैं उसके भी हमने सोचा नया नया चाथिस गड़ बना है इस निवित से हमारे भी चुनाओं पर्दत्री पूर्ण हो जाती है तो बहुत अच्छा है तो भुसका तीन-चानवर फोरू में शिलान्यास किया गया था और खेवल बारा परिवार है सुन रहा है आप ड़ग? खेवल बारा परिवार है आप लोगों क्या कितने परिवार है? हाँ तो यह तो हम वैशे ही पूछ लेते हैं जिसके वाद्यों से कूबट कहां से कहां तक की है कोई बात नहीं एक बार ग्रहा बंद जाए तो फिर तो उसको तो आना ही पड़ेगा अब वहाँ उस गाउन से प्रारण हुआ उसका अल्प समय में उन लोगों ने भिड़ करके एक्ता के कारण और अच्छे अच्छे जो बुद्धी जीवी हैं इस दिशा में बुद्धी का काम करते हैं तो उनको लगाने उनके शयोंग मिलने से वकाण अल्प समय में अज़ किन्तो बहुत बड़ा काम हो गया है आप लोग अवस्त ही इसके दर्शन करेंगे अब हमें इसके अनुरूप के कहां तक दोड़ लगाना है यह अब अनुमान आपको लग जाएगा यहां पर भी कोई कभी नहीं वहां पर भी थोड़ा अलग था किन्तो यहां पर किद्धा का कठोरा होता है वह भारत में कहीं भी नहीं मिलता और जहां महारत में कहीं नहीं मिलता तो विदेशों में तो सवाला ही नहीं होता है तो हरेक ब्यक्ते पहले चाहिए पुवा पहले चाहिए चावल यह पहले चाहिए खीज़ी पहले चाहिए खीज़ी पहले चाहिए वह आपका आपके घर में भी हो रहा है और आपके निविट से विश्च्यू में भी ये कार यहीं से प्रारंब होता है इसलिए यहां के रीटी नीती को अपनाने से देखने से तो ऐसा लगता है हर एक वेक्टरी दुकानदार क्या कहता है कि चीज कोई खरीज नी हो लेकर के आया हो तो उसके नाम क्या होता है यह आप लोगों को मालव है घटा करके आप होता है इसमें देना हो तो ठीक है नहीं तो आप भोत मिल रहे हैं आज और देना है तो भाईया देखो हमने अमारे भाईया ने कहा कि उसको जल्दी नहीं करना है उसको सुलक्षित रखना मांग बहुत उपर की आ रही है बस उसके हो या ना हो कीमत मूले किमत वह बढ़ चड़ जाता है उसी इसकार यह आप लोगों का एक कुण है कि यह दान के लिए तो आजकल तो दुकान चलती ही नहीं अच्छा दुकान चलती नहीं हमने कहां कहां कि दुकान चलती है दुकान तो बहुत फर्णा के साथ दोड़ती है चाहिए बस दोड़ाने वाला ने समझे इसरों के बाते करके हमें एसाब यह नहीं कह सकते तो इस फ्रकार आप लोगों का कार यहां नहीं होगा ऐसा नहीं थोड़ ऐसा अन्यत तुक खर्च होता है इसको कम करके जैसे हमने समय निकाल करके इस यात्रा में निकाला है लग रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं है, तो इसने इन लोगों के दिवर्षा बढ़ जाता है, तो चलो, तो हम धीरी जीरे करके फिर बाद में हम रायपूर आए, रायपूर वाले में चार पान साल से कहे रहते हैं कि हमें भी वहाँ उसी के अनुसार आगे बढ़ना है, तो तो कोई बात नहीं देख लो, तो वहाँ मूल जो मंदिर है, उनका रायपूर बहुत बड़ा है, पीस पट्चिस लाग के आबादी होगे, और जिदर देखो उजयर, बिलकुल गगन चुम्बी, क्या है, इमारत है, अब उनमें मंदिर जो है, बिलकुल बोना सा हो गया है, मालवी नगर, उसको मूल मूल नगर है, वह मालवी नगर, माल जिसमें त्यार होटा है, माल जिसमें इस रक्षत रखा जाता है, और वह सुरुवार से ही राजदानी की रूप में प्रशिद्धी पाई है, तो उनको कहा है, मराज हम इस एक बनाना है, इतनी हमारे पाथ जमीन है, क्या करें, जो आते हैं, उनके इस परिष्टी देखते हैं, तो हमारा कर्प्रव तुम छूट रहा है, तो कुछ नहीं चूट रहा है, बहुत सारे घर उसके लगे हुए हैं, मूल मंदिर से, उनको एक करके, कोई कार करता, कि ऐसा संग बना दो, जिसके दारा ये काम होई जाएगा, मराज उतना बड़ा काम कैश्य होगा, बड़ा ये राजपूर है, ये भी कार बड़ा हो जाएगा, और ये राजपूर है, किसी प्रकार से अनेक दूर दूर से राजपूर में बसने के लिए, हाँ, तो आगे-ागे हो रहे हैं, इसलिए मूल कहीं आपका चूप कर जाए, इसलिए मिलकर के उसल ऐसा योज ना बन ये आप बनाते हैं, तो कुछ समय हम दे सकते हैं, अब पोने सोनाना काम हो जाता है, तो ये पैसे में आपने को क्या होता है, तो ऐसा करके उनको प्रेडित किया, और वराज इत्रा बड़ा कैसा होगा, इसको इसलिए करोगे, सब होगा है, प्रचिमाओं को इतना, आप सहस्कूट के माद्यम से जमीन का उफ्यो करके करते हैं, तो एक के पीशे तीन नक रखते हैं, तो एक हजार का गिनित क्या होता, बटाओ, ती सिया, हाँ, ती सिया, हाँ, वह समझे आ गया है, यह कोड बर्ड है, सिया, सिया का शाथ होता है, हाँ, तो यहाँ, एक प्रकार से, एक काम आपका हो जाएगा, त्रिकाल, चोवीशी तने विशाल, आंगन है, वह बना दी जाए, तो निश्चित रुप से, इसमें भी लगबा, पंद्रह सिया, तयार हो जाएगे, तो आप से बटाओ, तीस और पंद्रह, कितने हो गए है, यह हजार नहीं है, यह लाक नहीं है, सिया, हाँ, अब अब फिर तो महनाज कर लेंगे, लेकिन एक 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 गरह को टैयार करना आपका काम है, थोड़े से मटा दो, धिरे धिरे हो जाता है, यहाँ पर भी धिरे धिरे हो रहे हैं, यह चोवीशी के माट्रम से, आपका बहुत बड़ा काम हुने वाला है, हाँ, बहुत दिशक होएगे, फिर बाद में कहें के मेरे पास आकर के महराज, हमको तो इनोंने छोड़ दिया, छोड़ दिया, क्या अपने असा होना नी कर दि, बताओ, कोई बादा नहीं, यहाँ जो मंदिर बन रहे हैं, आर्शी शी वर्ग के इनकी उम्र जादा जादा साट से अस्षी तक ही है, अपने सामने सामने हैं जिनोंने मंदिर बनाया, उनी के सामने जीरनों धार के आवस्ट्रक्ता पढ़ जाती हैं, नहीं तो उसको मिटा करके दूसरा बनाते जाओं, अब उस जमाने भी लगोंने बनाया, अब यह जी ज तो आप सोच लो कि यजी एक करोड़ में होता है तो इसकी उम्र क्या थूई इतनी थी अब आप जो ये मंदिर बना रहे हैं इसकी उम्र कम से कम भी एक हजार वर्स है महाराज कहर्च बहुत हो रहा है उम्र बहुत मिल रही है यह नहीं कहते हैं सोचो विचार करो कम से कम एक हजार से दो हजार वर्स तक जोंका जों यहां पर कई आसामी नहीं समझे एक से एक बढ़ करके यहीं से आ करके यहीं चले जाएंगे लेकिन यह दीप स्थम्ब दूर दूर तक आपका काम बटा देगा कि यहां पार वी तराग मंदिर है तो इस प्तकार आपको रास्ता इस पत्तन के इसलाओं से बनाने से एक फ्तकार से बहुत बड़ा काम होने वाला है आपको चाहिए आपको दुकान सिरक्षित रहे आपका शुरद्धान सिरक्षित रहे आपकी पनमपरा सुभक्षत रहे तो इस प्रकार का इस समय पर आप खाम करते हैं हो जाता है वह हजार-दो हजार वर्ष तक मंदर यदी खड़ा रहेगा तो आप बताओ नीचे की जो सीमिट है अपने आप ही बहे जाएगी और ऐसे शिते में आपका निशान भी नहीं वहाँ पर मिलेगी किन्तो सब कुछ हो जाए किन्तो यह ऐसे आधार शिदाओं की बात कर रहे हैं आपको यदी अपनी पनमपरा शिद्धान्द का आधार को सुरक्षट रखना है तो यह काम आप कर सकते हैं तो यस मंदिर के लिए जो स्तंब मनाए गए हैं अल्व खर्षे में यदी आपको जादा नहीं दे सकते हैं कोई बात नहीं है विसमवी यदी इक्रम में आप नहीं आप आएंगे अजी भाईया मारा दुक है रहते भाईया भी कह रहता लेकिन हमने नहीं माना अब माना नहीं आप माना अब मिलने वाला नहीं है जान रखना कलता क्या हुने वाला यहां पर हाँ बहुत जल्दी परिवर्थन युग में परिवर्थन आठा है तो यह आधार स्थम्भ को जो वेक्टी अल्प राशी के माट्रम सी कर लेता है तो हमें अभी मालूम नहीं है कि संभभाई 108 उसमें बन जाए आधार स्थम्भाई यदि दो मंजिला बनता है तो इस आधार स्थम्भ का बिस कहना ही क्या है दूर से देखने में आएगा तो यह इस थम्भ जो है अपारे दादा जी का वो इनका है यह इनका है हाँ यह जान रखना अपने को शद्धान्त को सरक्षित लखना है अहिंसा धर्म को बाहर से और भीटर से भीटरांग धर्म के सुरक्षित रहेगा आपके पैसा बहुत जिनों टक वह जीवित रहेगा और बोलता रहेगा आप तो भूलते हो आपका धन भी बोल सकता है यह भुलवाना है तो देख लो हाँ हमने सोचा के बैया मज्जान में हम कहां पर आपके कारे में शामिल होंगे या नहीं होंगे इस प्रकार कहने से जल्दे जल्दे काम हो करके आगया आधारों का अब यह कह रहा हूं तो यह एक सो आट दी आधार तंब है तो आप बहुत अच्छे रंग से चार साल तीन चार साल में खुब आगे भाग जाएंगे और कार सामने आ जाएगा इस प्रकार आधार संब के माध्यम से आप सुनते से देखते हैं तो आधार मूल जो पात्र वीच्राग धर्म खटगासन के और पदमासन के लोग दूर दूर से दर्शन करेंगे त्रप्त होंगे एक कौन क्यों की किसने इस प्रकार की योजना बनाई और सड़क के ऊपर इस प्रकार का मंदिर का निर्मान हुआ है यहां से आवा का मुनकार इतना चलन है राट दिन यहां पर कई लोगों के राट दिन दुकान चलती है कौन से कौन से उनके लिए पईया लगाए देख लो पईया नहीं लगाए राट दिन भईया लगे है तब चलते हैं अशीद रुकार यहां पर भी आप लोगों को वीट राकी रक्षा करने के लिए हजार से दो हजार वर्ष तक उन स्टम्मों के माद्धम से आपको यह कार करना हो तो देखो बहुत अच्छल पर रखा है यह लोग और बढ़ाना चाह रहे थे मत्व करो अपने आप हो जाएगा दो अज्टा आप लोग एक परिवार में दो वर्ष सम्मिल करके भी कर सकते हैं स्वतंत्र भी कर सकते हैं यह इंक भी कर सकते थे चाहां पांच सम भी निकर सकते हैं अपने कूमाद को छुपाऊ नए है कूमाद वीस दौने कूमज़ट हो कन्जूचि अब आपको कोई कह दे कंजुषी कंजुष हूई कैसे काम कर दूआ हृँ क्या करे आज कंव तदुकार चलती नहीं अब चलती नहीं थे तो आप जो तो आप इस परकार कहने से लोगों के ओद आ है कनि एसे बटाओ कर दो अए भुद कर आओना अई पस यह तालिय आ बजाते कि यह तो वह से हैं लेकिन हम एक मिशाल बटा देते हैं देखो हमारे प्राश्चीन मंजिर जो बने हुए है वह कैसे बने है तो जिनकी हाइट है जिनकी उचाई जादा है जिनकी उचाई जादा है और वो जब भगवान के पास पहुंचना चाट रहे है तो क्या करते हैं गर्दन को जुका देते हैं जिनकी आजाता है और एक प्रकार से हमारे माथा भी सुरक्षत रह जाता है भगवान के पास जा रहे हो आप मस्तक एक प्रकार से सुरक्षत रह करके नमोस्तु करते हुए वहाँ जाना फिर इसके उप्राद आंगन में ए सुनो आंगन में खड़े हो जाना सुन रहे हैं क्या नहीं आप लोग ए बोलो नहीं आंगन में होकर के खड़े लहो तो आपको लगेगा शिकर कहा है बजदन्द लगाया है वो कहा है यह तो यूँ कर्चे करते हैं आप टोपी हो तो टोपी किर जाएगे सापा हो तो सापा हो जाएगी और पैर यदि दड़ खड़ा है तो आप वह यह भी भी ये जहे मंदिर का बाहरी विन्यास है इस वकार मंदिर को हम जान सकते हैं आपके मालाओं के माद्यम से नहीं दस खंड का है, नो खंड का है, जात अनका है माराज आज जहना दूर से क्या माराज इस गली में, इस लास्ते में, इस आर्चे हैं ना हाँ तो उनमें प्रविश करने के उप्रांद हमारा पहिला घर है माराज के तब महत पूर्ण यह है चीज इतने दान लेने के उपराद भी हम उस द्वार को जो बिलकुल ही हमारे उन्चाई के बराबर भी नहीं है और उसमें से हम सवेश करने का प्रयाद करते हैं यहां हमारे अहम को दिताने वारा है अहम जानते हूँ अभीमान अभीमान तो है हमेशा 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 खा जाता है जैसे डीमक मिट्टी खा जाती है इसलिए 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 दूर रहो फिर बाद में कोई कार करते हैं तो अभीमान इसलिए बंद हो जाएगा उपर देखते हैं तो वाह वाह काम कर गए कि डेहरी के बाहर ही चढ़ा दिया और अस्तमा गजर्वि भगबान के चरणों में चढ़ा दिया इस प्रकार चलाने ओगी वस्तुpes out भगबान के चरणों में चढ़ाओ और क्या νच करना है तो आघनो हिमान होकर के चिंदन करेंगे इतना परियाप्त है आहिंसा परमो धर्म की